मेरा सभी दर्शकों को प्यार भरा नमस्कार। राजेश कपूर है मेरा नाम और मैं आज मौजूद हूँ आर के आनंद जी के दफ्तर में। और आर के आनंद जी को कौन नहीं जानता दोस्तों। आज विकासपुरी के अंदर विकास का जितना भी आप, आ, विस्तार देख रहे हैं वो उन्हीं की बदौलत है। जितनी भी पार्टीज़ यहाँ क्यों ना आई हों, जितने भी चेहरे यहाँ क्यों ना बदले हों, लेकिन एक नाम उनके पीछे सर्वोपरि खड़ा रहा और वो है आर के आनंद जी का। आइए जानते हैं आज उनका क्या मूड है और इस एमसीडी के चुनावों के ऊपर उनका क्या कहना है। आनंद साहब नमस्कार। आ, ये जो आ, मैंने अभी बात आपकी कही, हालांकि आप किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं, लेकिन आ, मैं जानना चाहूँगा विकासपुरी के अंदर आपने क्या-क्या तब्दीलियाँ लाए आप और आज विकासपुरी को किस नज़र से देखते हैं आप?
नमस्कार। विकासपुरी के अंदर मैं यहाँ पर जब आया था 1980 के अंदर, यहाँ की स्थिति बहुत ही ख़राब थी। और जब मैं यहाँ पर नाम देखा विकासपुरी है तो इसको मच्छरपुरी का नाम कहते थे, मच्छर बहुत थे यहाँ पर, हालत बहुत ख़राब थी। नालियाँ अब जो है यहाँ पे बड़े नाले हैं वो सफाई नहीं होती थी रेगुलर, तो उसको नालों को सफाई करवाना और बिजली की समस्या बहुत ही, उसको भी दुरुस्त करना। जब मैंने ये देखा ये सब समस्याएं आ रही हैं और काफ़ी लंबा सफ़र तय करना पड़ेगा, तो मैंने सोचा कि मैं भी क्यों ना भारतीय जनता पार्टी की तरफ से एक अपना आवेदन करूं और पार्टी मुझे चांस दे, क्योंकि मुझे भारतीय जनता पार्टी में काम करता हुआ बहुत समय हो गया। मैं उन्नीस सौ तिरानवे में भारतीय जनता पार्टी का हर साल विधानसभा का महामंत्री बना। उस वक्त उसकी इस वक्त दो विधानसभा बन चुकी हैं, उत्तम नगर और विकासपुरी। और उसके पश्चात मैंने हस्ताल मंडल का अध्यक्ष की जिम्मेवारी एक बार नहीं रही, दो दो बार मुझे लगातार पार्टी ने जिम्मेवारी दी अध्यक्ष के तौर पे। उसके पश्चात मैं पांच बार लगातार जिले का वरिष्ठ उपाध्यक्ष रहा, क्योंकि वहाँ पर कार्य करने के अंदर प्रभारी भी रहा विधानसभा का। मैंने बहुत चुनाव लड़ाए। सबसे पहले कमला चौधरी ने चुनाव लड़ाई यहाँ से उन्नीस सौ तिरानवे में, तब भी मैं विधानसभा का संयोजक था। उसके पश्चात नरेश त्यागी ने चुनाव लड़ा साल का, तब भी मैं चुनाव का इंचार्ज था। जितने भी विधानसभा के चुनाव हुए उसके बाद चुनाव प्रभारी के तौर पर मैंने काम किया। उसके पश्चात अब जब समय आया है हमारा 20 साल के बाद वार्ड 107 जो है जनरल सीट हुई है, तो मैंने अपनी पार्टी से आवेदन किया है कि मुझे इस बार चांस दिया जाए और मैं विकासपुरी के अंदर जो सुधार करना चाहता हूँ, जो मैं पहले भी करता था, जैसे के जी वन आर डब्ल्यू का मैं प्रेसिडेंट रहा, दस साल मैं प्रेसिडेंट रहा, अभी वर्तमान में मैं प्रेसिडेंट हूँ। थोड़ा सा गैप हुआ था, मैंने छोड़ा था कि भाई कोई और व्यक्ति आए और उसको संभाले, परंतु वो चला नहीं पाए और पार्टी ने फिर मुझे जो आर डब्ल्यू ने चांस दिया कि आप के जी वन आर डब्ल्यू की प्रेसिडेंट के तौर पे काम करो। उसका मैंने जो काम किया था, क्योंकि 660 के वी का वहाँ पर ट्रांसफार्मर लगा हुआ था, लाइट की बड़ी प्रॉब्लम थी, मैक्सिमम कट होते थे, क्योंकि के जी वन की मेन मार्केट है, विकासपुरी का एक चेहरा है और वहाँ पर लोग आते हैं। जब लोड इतना बढ़ जाता है, फ्लैट का भी वहाँ पर है, फ्लैट है और नीचे मार्केट है, लोड बढ़ने के कारण कट बहुत लगता था। तो मैंने इसका विषय उठाया और उनसे बात करी। जो मैं शीला दीक्षित जी उस वक्त चीफ मिनिस्टर होती थी, मैं मीटिंग में जाता था। मीटिंग में वो विकास कल्याण समिति के हिसाब से उन्होंने आर डब्ल्यू के प्रेसिडेंट सेक्रेटरी को बुलाते थे, वहाँ भी मैंने क्वेश्चन उठाया और मैंने उनको बी सी एस सी से भी मीटिंग में मैं रेगुलर जाता था, वहाँ भी मैंने कहा 660 के वी का नौ सौ नब्बे करो, तो उन्होंने कहा जी आप एप्लीकेशन दो और आपके ऊपर विचार किया जाएगा। वो नौ सौ नब्बे के वी वहाँ का ट्रांसफार्मर लग गया। ये समस्या हमारी काफ़ी ठीक ठाक हो गई, बिल्कुल ठीक नहीं हुई, बहुत काफ़ी ठीक ठाक हो गई। उसके पश्चात दिल्ली के जल बोर्ड से मैंने संपर्क किया कि पानी की बहुत समस्या है के जी वन में, सात सौ फ्लैट है, पानी की सप्लाई बहुत कम आती है। तो मैंने जब उनसे बात करी, उन्होंने बोला कि भाई आप ग्राउंड रिजर्व वाटर के लिए जगह अलाट कर दो, हम करवा देंगे। फिर मैंने ये नहीं देखा कांग्रेस का या बीजेपी का, मुझे काम से मतलब है।
जी।
मैंने एरिया के जो एमएलए थे उनसे संपर्क किया और मैंने अपना ग्राउंड रिजर्व वाटर टैंक वहाँ बनवाया। वो आज सभी लोगों का बेनिफिट है। मैंने उसमें यही बोला कि डायरेक्ट लाइन जो है वो काटी ना जाए, डायरेक्ट लाइन भी फ्लैटों में आएगी, साथ में ग्राउंड रिजर्व वाटर का भी पानी स्टोर होगा और जब हमें इमरजेंसी हो इसका हम यूज़ कर सकते हैं। इसका भी हुआ काम, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आई और बड़े अच्छे प्रकार से के जी वन आर डब्ल्यू काम कर रही है। उसके पश्चात P V R commercial complex में मैंने यहाँ पर ऑफिस खोला। ऑफिस खोलने के ऊपर मुझे पता लगा कि यहाँ की समस्याएं बहुत हैं और यहाँ के जो रिटायर्ड डी एम थे वो प्रेसिडेंट थे। जब मैंने उनसे बात करी, उन्होंने कहा आनंद साहब आप आओ, आपको सारी पता है, क्योंकि आप बीजेपी के अध्यक्ष भी रहे हो और आपको तो सारा पता है काम कैसे करवाना है, तो हम चाहते हैं आप जैसे व्यक्ति इसमें आए। तो मैंने एक निवेदन किया, मैं प्रेसिडेंट नहीं आऊँगा, मैं वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर आऊँगा। पर कुछ टाइम मैंने वाइस प्रेसिडेंट किया, उसके बाद मुझे जनरल सेक्रेटरी बना दिया, उसके बाद मुझे प्रेसिडेंट की जिम्मेवारी दे दी। क्योंकि मेरा मान सम्मान इज्जत ये होती है जो हमारे सीनियर आदमी है वो आगे रहें और काम हम पीछे से करेंगे। पर उन्होंने फिर कहा जी मैं कर नहीं सकता, अब आप जिम्मेवारी लो। और सारी जनरल बॉडी मीटिंग हुई तो उसमें मुझे प्रेसिडेंट का उन्होंने जिम्मेवारी दी। उसके पश्चात फिर मैंने विकासपुरी के अंदर पीवीआर का विकास किया। यहाँ पर बहुत दिक्कत चल रही थी। स्वच्छता अभियान अपने प्रधानमंत्री की योजना थी, स्वच्छता अभियान के अंदर कोई फंड अलाटमेंट करवाया गया और डीसी से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होता है, उसमें काउंसलर वगैरह का कोई लेना देना नहीं होता, ना कोई एमएलए का देना होता है। स्वच्छता अभियान का एक अलग से फंड मिला जिसके अंदर मार्केट को सुधार करने के लिए उसका फंड का हमने उपयोग किया। और पीवीआर के अंदर मार्केट के अंदर ये अगर आप देखोगे सड़कें बहुत अच्छी बनी, अंदर की बाहर की भी सड़कें बनाई, अच्छा हुआ। हम चेक करते रहे, हमारी टीम बहुत एक्टिव है, ज़रा सी प्रॉब्लम होती है हम सब इकट्ठे हो जाते हैं। उसी के दौरान अभी एक सौ पच्चीस फुट का हमने झंडा यहाँ पर लगवाया है और दिल्ली के अंदर बहुत लिमिटेड जगह पे लगा है।
अच्छा।
तो मैंने ये नहीं देखा कौन सी पार्टी का व्यक्ति है, जिस पार्टी के व्यक्ति ने मेरे से एमएलए ने कांटेक्ट किया तो मैंने कहा ठीक है आप लगाओ, बहुत अच्छी बात है। जहाँ मैंने जगह स्थान उनको बताया वहाँ पर झंडा लगा। और इसके अंदर फिर हमने पंद्रह अगस्त को एक भव्य कार्यक्रम किया जिसमें लवली चौबे राष्ट्रमंडल खेलों के अंदर जिसको गोल्ड मेडल मिला था उसको भी बुलाया, उसको भी सम्मानित किया। इसके अंदर हमारे एरिया एमएलए भी आए और हमारे एस एच ओ साहब भी आए, डी सी पी साहब भी आए। तो मेरा पुलिस से डायरेक्ट लिंक इसीलिए है कि मैं थाना कमेटी और डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी में हूँ। पीवीआर एक इंपॉर्टेंट मार्केट है, इसी कारण उन्होंने मुझे डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी में जोड़ा कि पूरे डिस्ट्रिक्ट में एक ही मार्केट उनको ऐसी लगी कि यहाँ से कोई रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए। मैं कम से कम सत्रह सालों से लगातार डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी में हूँ। जो भी आउटगोइंग एस एच ओ जाता है मेरा नाम रिकमेंड करके जाता है, क्योंकि मैंने कभी भी किसी के प्रेशर में आके कभी काम नहीं किया।
सर आपका रिकमेंड तो पूरे विकासपुरी नाम रिकमेंड कर रही है आज की डेट के अंदर, पर आपको नहीं लगता कि आप बहुत देर पर्दे के पीछे रह लिए, अब खुल के खेलने का समय आ गया?
इसीलिए तो मैंने अब पार्टी से आवेदन किया और पार्टी को कहा है कि उनतीस वर्ष हो गए मुझे सोशल काम करते हुए, पार्टी की जिम्मेवारी संगठन के तौर पे इतने मैं चुनाव लड़ा चुका हूँ, एक छोटी सी सीट जनरल वार्ड बीस साल के बाद बना है। तो मैंने पार्टी से आवेदन किया कि मुझे इस बारे में, मेरे बारे में विचार किया जाए, जिससे कि मैं पार्टी का जो काम है उसको आगे बढ़ा सकूँ, नरेंद्र मोदी जी के सपनों को साकार कर सकूँ।
हम्म।
और हम चाहते हैं हमारा देश यह विश्व गुरु बने। विश्व गुरु तभी बन सकते हैं जब हमारे कार्य जो है बहुत अच्छे प्रकार से। हमारी पार्टी के अंदर भ्रष्टाचार बिल्कुल भी नहीं है, बाकी सभी पार्टियों में भ्रष्टाचार है।
जी।
अगर आप देखेंगे मोदी जी ने जब भी कार्य किए हैं, यू अपने यूएसए में गए थे हम, उसके बाद यूएसए में एयरपोर्ट में मिलने गए, वापसी आए, मोदी जी कार से उतरे, मैं भी उनमें से था, दो ढाई सौ लोग कार्यकर्ता गए और उन्होंने जिस तरह से आगे हाथ मिलाया हमारे को आंसू आ गए, हम इमोशनल हो गए। एक प्राइम मिनिस्टर, एमपी भी चला जाता है, मिनिस्टर भी चला जाता है, पर एक प्राइम मिनिस्टर उतरता है और रस्सा खुलवा दिया जाता है और हमारे से हाथ मिलाता है, तो हम बड़े इमोशनल हुए। ऐसा हमारा देश का प्रधानमंत्री है।
बहुत खूब। आनंद साहब, ये चर्चा जारी रहेगी, अभी आपसे बहुत से सवाल और पूछने हैं, लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा सा विराम लेके ये बताना चाहता हूँ कि जिस व्यक्ति ने आगे बढ़कर हमेशा लीडर्स को आगे बढ़ावा दिया, लीडर्स की पहचान बनवाई, आज समय आ चुका है दोस्तों उन्हें लीडर के रूप में देखने का। इसमें आप लोगों का समर्थन चाहिए, क्योंकि अब वो समय आ चुका है जहाँ पर उन लोगों को आगे आने की ज़रूरत है जो पर्दे के पीछे रहकर काम करते रहे हैं। तो अभी और बहुत सी बातें जाननी बाकी हैं। तो आनंद साहब, आज की जो पॉलिटिक्स है उसकी रूपरेखा बहुत बदल दी जा चुकी है। आज शायद इतनी सफाई से झूठ पर परोस दिया जाता है कि व्यक्ति एक बार तो सोचने बैठ जाता है कि क्या वाकई में ऐसा हुआ होगा। तो आपको क्या लगता है कि ये कहाँ तक इसको आप टैकल कर पाएंगे?
ये झूठ का जो पुलिंदा है वो केजरीवाल ने पता नहीं कहाँ से डिग्री ली है।
जी।
वो डिग्री मुझे लगता है इसलिए जैसे आईआईटी से उसने पास आउट किया और जानकारी मिल जाती है, इंजीनियर रहा, फिर इनकम टैक्स ऑफिसर रहा। अगर इनकम टैक्स ऑफिसर रहा तो इस तरह तो ये अगर कार्य कर रहा है और हर एक चीज़ को कह के फिर माफ़ी मांग लेनी, ऐसा व्यक्ति मैंने अपनी लाइफ में आज तक नहीं देखा। पिछले चुनाव के अंदर जब उन्होंने 2015 में चुनाव लड़ा था तब उन्होंने कहा था मैं यमुना साफ करूंगा, 2020 में भी चुनाव हुआ, अब मैं करूंगा जी, अब मुझे टाइम दिए जाए, वो भी टाइम निकल गया। छठ पूजा हुई, वहाँ छठ में भी आपने देखा कितनी गंदगी थी और बुरा हाल था पूरे एरिया के अंदर। केजरीवाल सिर्फ वायदे करता है और कहता है कि मैंने चालीस, मैं चार सौ स्कूल बना दूंगा, एक भी स्कूल नहीं बनाए।
जी।
उसने कहा मैं बीस कॉलेज बनाऊंगा, एक भी कॉलेज नहीं बनाए। और उसने कहा मैं हॉस्पिटल बनाऊंगा, मोहल्ला क्लिनिक बना दिए छोटे थे, वो भी एरिया में जाओ भैंसे आपको चलती होंगी, गधे नजर आएंगे वहाँ पर। पर अभी कोई इलेक्शन आ रहा है इसलिए उसको थोड़ा थोड़ा ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, लोगों को भ्रम में डालने की कोशिश कर रहे हैं।
जी।
और पाँच सौ तीस करोड़ का बजट सिर्फ एडवर्टाइजमेंट में है, विज्ञापन में खर्च करता है एक चीज़ को। कोई भी चीज़ है विज्ञापन करके लोगों को भ्रम में फैलाना कि मैं ये काम कर रहा हूँ, मैंने इसको काम को कर दिया, इस तरीके की सोच लेके चलता है।
जी।
ऐसा व्यक्ति ज़्यादा दिन चल नहीं सकता। और आने वाले समय में एमसीडी के चुनाव में हमारी एमसीडी के अंदर हाउस टैक्स की भी प्रॉब्लम आई थी, काफ़ी पंद्रह साल से हाउस टैक्स बहुत लोगों के आए हुए थे, लोग पे नहीं कर रहे थे, क्योंकि हमारे यहाँ जो लोग हैं आर्थिक दृष्टि से भी इतने वो, वो नहीं है कि कमज़ोर है कि किस तरीके से इतने हाउस टैक्स को दें। अनंतरा कॉलोनी है, दूसरी भी कॉलोनी है, और उसके अंदर आजकल आपको तो महंगाई का भी थोड़ा सा इशू आया है बीच में, कोरोना के कारण बहुत इशू हुए, जिस कारण जो बहुत कोशिश की गई।
जी जी।
तो हाउस टैक्स को एक हमने रिबेट देने की कोशिश करी है कि जिससे कि पब्लिक को राहत मिले। उसके लिए अब हमने हाउस टैक्स पाँच साल के अंदर अगर कोई हाउस टैक्स दे देता है तो पंद्रह साल का पुराना हाउस टैक्स माफ़ कर दिया जाएगा। और ये हमें करना, ये हमारी सरकार ने किया है, ये लेफ्टिनेंट गवर्नर ने किया है, सक्सेना जी ने।
जी।
तो उन्होंने सोचा है, क्योंकि दिल्ली का जो एक मेन किंग है वो तो है एलजी साहब, बाकी तो ठीक है केजरीवाल जी कहते हैं वो तो झूठ बोलते हैं।
जी।
अब जैसे शराब का घोटाला किया, उसके बाद शराब करने के बाद क्या हुआ, शराब की पॉलिसी वापस ले ली।
हम्म।
अगर ठीक थी तो वापस क्यों ली, वापस लेने का कोई तुक नहीं है।
जी, ये तो पूरी दिल्ली बोल रही है, लेकिन आपसे समझने की ज़रूरत है कि जब तक ग्राउंड लेवल पे उतर के काम ना किया जाए, लोगों को दिखाया ना जाए कि कुछ विकास वाकई में हुआ, जैसे आपने तो ग्राउंड पे काम करा और विकास पुरी को एक विकास की जगह पर विकास पे दायरे में खड़ा कर दिया, पर ये चीज़ इन लोगों ने तो कभी करी नहीं, सिर्फ बातें ही करी हैं। तो जनता कब तक सहेगी? जनता को क्या असलियत जल्दी मालूम नहीं चलेगी? और इस ये एमसीडी के जो इलेक्शंस हो रहे हैं,
एमसीडी के जो चुनाव होने जा रहे हैं इसमें झूठ का पर्दाफाश होगा और सच की हमेशा जीत होगी।
जी। जी।
हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हमेशा सच का साथ देते हैं, कभी भी उन्होंने किसी का झूठ का साथ नहीं दिया। और हमेशा इस तरीके की बात करिए, केजरीवाल किस तरीके से अपने लोगों को एक्सपोज हो रहा है, लोगों को जानकारी मिल चुकी है। आने वाला समय केजरीवाल जाने वाला है, पब्लिक उसको उखाड़ फेंकेगी। जो आज की सिचुएशन है, अगर आज एमसीडी के चुनाव हो जाए तो मैं आपको हंड्रेड गारंटी कहता हूँ दोबारा भाजपा वापस आएगी।
जी।
भाजपा की सोच एक ईमानदार छवि और भ्रष्टाचार मुक्त शासन देने की है। भ्रष्टाचार मुक्त कौन दे सकता है? अपना भारतीय जनता पार्टी दे सकती है। अभी तक कोई भी ऐसा है कि मोदी जी की सरकार है या जहां भी हमारी सरकारें चल रही हैं, कोई भ्रष्टाचार का कोई एलिगेशन नहीं लगा। क्यों नहीं लगा? क्योंकि हमारी एक पार्टी है, संगठित पार्टी है, और कोई भी अगर ऐसा व्यक्ति है उसको हम बाहर कर देते हैं। ये हमारी सोच लेके हम भारतीय जनता पार्टी चलती है। ऐसे दिल्ली में भी हमारा यही सोच है कि एमसीडी को हम, क्योंकि तेरह हज़ार करोड़ रुपया जो इसने देना था उसका बकाया नहीं दिया, उसके कारण काम नहीं हो पाए।
आप काउंसलर को अगर फंड ही नहीं दोगे काम कैसे करेंगे?
जी
इसने कोशिश करी कि एमसी के चुनाव आने वाले हैं, मैं इनको फंड रिलीज नहीं करता। उसी के लिए फिर हमारे देश के गृह मंत्री अमित शाह जी आगे आए, पार्लियामेंट में एक बिल आया, बिल के अगेंस्ट ये हुआ कि इसकी एक एमसीडी बना दी जाए और एक बना के इसको फंड डायरेक्ट सेंट्रल अलाट करेगी, जैसे पहले काफ़ी समय पहले होता था। उसी प्रकार से कि हमें दिल्ली सरकार के ऊपर देखना ना पड़े और डायरेक्ट बॉडी होगी, डायरेक्ट काम करेगी। जिस तरह से पहले हम काम करते हैं उसी प्रकार से हम विकास करेंगे और हमारा काम ही हमेशा है विकास का काम करते हैं और लोगों के लिए, जनता की भलाई के लिए हम काम करते हैं। और इसी प्रकार।
जी बिल्कुल बिल्कुल। और ये तो हम लोगों ने सबने देखा भी है, जो जो विकासपुरी के अंदर बसे हैं, जिनका मकान है, जिनका दुकान है, वो सब जानते हैं कि यहाँ पर अगर विकास का कोई चेहरा है तो वो आर के आनंद है। दोस्तों, आज ये समय आ चुका है कि हम उन लोगों को ठुकराएं जो सिर्फ झूठे वादे करते हैं, जो सिर्फ बातें करते हैं और काम बिल्कुल नहीं करते। लेकिन उन लोगों को लाना भी आगे बहुत ज़रूरी है जिन्होंने निस्वार्थ भाव से काम किया। आज आर के आनंद से हम सभी ने रिक्वेस्ट करी कि वो चेहरा बनकर आए, वो लीडर बनकर आए सामने, जो काम तो करता ही रहा, लेकिन जब उनको ताकत मिलेगी आपके प्यार की, वो और भी बहुत कुछ कर पाएंगे, सिर्फ विकासपुरी के लिए नहीं, दिल्ली के लिए भी। तो इसी उम्मीद से मैं आप सभी से गुजारिश करता हूं और आज्ञा लेता हूं। जल्द ही मुलाकात होगी आर के आनंद के साथ, हम लोग एक और चर्चा में जल्द ही जाएंगे। धन्यवाद।